दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग George Barnard Shaw का एक फेमस ऐसे डिस्कस करेंगे जिसका नाम है spoken English and broken English. वो इस ऐसे की शुरुआत में ही बोलते हैं कि there is no type of ideal correct English. कोई भी परफेक्ट English नहीं बोल सकता, चाहे वो अंग्रेज ही क्यों ना हो। George Barnard Shaw ऐसे की शुरुआत करते हैं ऐसा बोलकर कि मैं सपोज करता हूं आप सारे के सारे फॉरेन स्टूडेंट्स हैं और आप में से किसी की भी मदर टंग English नहीं है, लेकिन आप सबके अंदर एक इच्छा है कि आप English बोल सकें, उसको समझ सकें कि कभी भी आप ब्रिटेन या अमेरिका जैसी कंट्री में जाएं तो आप उनके सामने अच्छे से English बोल पाएँ। या फिर आप ब्रिटेन में ही रहने वाले स्टूडेंट हो तब भी किसी ना किसी रीजनल जगह पर रहकर आपकी English इतनी अच्छी नहीं है जिससे आपको शर्म आती है। आप सारे एक करेक्ट English बोलना चाहते हो। तो ऐसे में वो बोलते हैं कि आप फॉरेनर हो या नेटिव हो, मैं आपको एक ही चीज़ कहना चाहूँगा कि ये आइडियली करेक्ट English नाम की कोई भी चीज़ नहीं होती दुनिया में। इवन दो ब्रिटिशर्स भी आपस में करेक्टली बात नहीं कर सकते। आप में से कई सारे लोगों को ऐसा लगता है कि आपकी English अच्छी नहीं है, इसकी वजह से आपको नौकरी नहीं मिलेगी, तो ऐसा नहीं है। हर कोई अपने तरीके से लैंग्वेज को बोलता है। जैसे इंडिया में आज इतने सारे स्टेट्स हैं, हर स्टेट में हिंदी बोली जाती है लगभग, आई मीन ज़्यादातर स्टेट्स के अंदर हिंदी बोली जाती है, लेकिन सबका बोलने का अपना एक अलग तरीका है। यूपी का अलग तरीके से बोलेगा तो राजस्थान का अलग तरीके से बोलेगा। यहाँ पे George Barnard Shaw बोलते हैं कि मैं ब्रिटिश ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन कमेटी का मेंबर हूँ, तो मुझे अपॉइंट किया गया है इस चीज़ के लिए कि मैं चेक करूँ कि जो भी एम्प्लॉयमेंट के लिए आ रहा है यहाँ पर उसकी English प्रोनाउंसिएशन सही है या नहीं है, मतलब वो करेक्ट English बोल पा रहे हैं कि नहीं बोल पा रहे हैं एम्प्लॉयमेंट के हिसाब से। मैं आपको बता दूं कि जिस कमेटी का मैं मेंबर हूं उस कमेटी में काम करने वाले सारे के सारे लोग बहुत एजुकेटेड हैं। एजुकेशन का मतलब ये नहीं है कि वो सिर्फ English जानते हैं, वो बहुत पढ़े लिखे हैं, सब जानते हैं। वो जैसी वो English बोलते हैं ना, तो ऐसा लगता है कि सारे के सारे बहुत ही अच्छी और परफेक्ट English बोल रहे हैं। इवन हमारे जो चेयरमैन हैं वो खुद पोएट लॉरिएट हैं। वो सिर्फ एक आर्टिस्ट नहीं है, बल्कि जो जैसे वर्ड्स को बोला जाता है, जिस तरीके से प्रोनाउंस किया जाता है, उसके एक स्पेशलिस्ट हैं। यहाँ पर वो जॉन रॉबर्टसन की बात कर रहे हैं कि उनकी English स्पीकिंग के अंदर एक खूबसूरती है, लेकिन उनमें से कोई भी इंसान दूसरे की प्रोनाउंसिएशन को सही नहीं समझता। यानी वो एक दूसरे को गलत समझते हैं कि मैंने जो प्रोनाउंस किया वो ठीक है, तुम, तुमने जो किया वो गलत है। मतलब सारे के सारे इतने एजुकेटेड लोग थे, लेकिन दो शब्द, दो सिंपल से सिंपल, कॉमन से कॉमन शब्द थे, यस और नो। ये दो शब्द English लैंग्वेज में इतने सिंपल हैं, लेकिन कोई भी हमारी कमेटी में कोई भी इन दो शब्दों को एक जैसा प्रोनाउंस नहीं कर सकता। लेकिन वो सारे के सारे यस और नो को ऐसे प्रोनाउंस करते हैं कि किसी भी टाइप की कंट्री के अंदर ये दो शब्द किसी को भी समझ में आ जाए, आम से आम आदमी को और खास से खास आदमी को। George Barnard Shaw बोलते हैं कि English बोलने का मतलब ये नहीं है कि आप खुद को बाकी लैंग्वेजेस से अलग दिखाओ कि हम तो English बोलते हैं, हम तो अलग हैं, बल्कि हमें English इस तरह से बोलनी चाहिए कि सामने वाले को बस समझ में आ जाए कि हम क्या बोल रहे हैं।
अब आप मुझसे पूछोगे कि चलो ठीक है, आपने मुझे ये सब बता दिया कि सबकी English अच्छी है और सब यस और नो को अपने तरीके से बोलते हैं, लेकिन आप मुझसे पूछोगे कि तुम्हारा फेवरेट कौन है इन सब में से, क्योंकि इस कमेटी के अंदर स्कॉटिश मेंबर्स भी हैं, वेल्स के भी हैं, ऑक्सफोर्ड के भी हैं, अमेरिकन्स भी हैं, यानी सारे के सारे ऐसी जगहों से आए हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा अच्छी English बोलने के लिए मशहूर है। तो आपका फेवरेट कौन है? अब आप खुद बोलते हो कि अलग-अलग जगहों के मेंबर्स हैं, कोई वेल्स से है, कोई स्कॉटलैंड से है, कोई अमेरिका से है, कोई ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से है, तो सबके डायलेक्ट्स अलग-अलग हैं भाई, सब अपनी रीजनल लैंग्वेज के हिसाब से बोलते हैं। तो ये कहना तो एकदम बेवकूफ़ी है कि इनमें से कोई भी एक इंसान करेक्ट English बोलता है, क्योंकि करेक्ट English क्या होती है किसी को भी नहीं पता। फॉर एग्जाम्पल, मैं अगर ये रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ तो रिकॉर्डिंग करते वक्त मैं इस तरीके से बोल रहा हूँ, मेरा तरीका अलग है, लेकिन घर में जब मैं बात करूँगा और मैं इतना ध्यान दे करके बात करूँगा तो मेरी वाइफ ज़रूर समझेगी कि मैं पागल हो गया हूँ। भाई घर में बोलने का तरीका अलग होता है, बाहर बोलने का तरीका अलग होता है। अगर आप मुझसे पूछोगे कि जैसा आप यहाँ पर बोलते हो माइक पर, वैसा आप क्या घर में भी बात करते हो, तो मैं कहूँगा कि नहीं, कोई भी नहीं करता। अगर मैं यहाँ पर जैसे बात कर रहा हूँ वैसे अपनी वाइफ से बात करूँगा तो वो समझेगी पागल हो गया हूँ, और वहाँ पर जैसे बात करता हूँ वैसे यहाँ पर बात करूँगा तो मेरी ऑडियंस समझेगी कि मैं पागल हो गया हूँ। अगर मैं किसी को स्पीच देने जाऊँगा तो मैं इस तरीके से चिल्लाकर बोलूँगा ताकि पीछे बैठे लोगों तक मेरी आवाज़ पहुँचे, और मैं अगर अपनी वाइफ के साथ छः फुट दूरी पर बैठा रहूँगा तो ऐसे बोलूँगा ताकि उसके कानों में बात पहुँच जाए, चाहे मैं धीरे बोलूँ चाहे मैं तेज़ बोलूँ। कहने का मतलब हर किसी का तरीका अलग होता है, तो हम किसी को जज नहीं कर सकते कि ये सही बोल रहा है या ये गलत बोल रहा है। यहाँ पर George Barnard Shaw उस बच्चे से बोल रहे हैं जो बच्चा फॉरेन लैंग्वेज को सीख रहा है, English को सीख रहा है कि करेक्टली English बोले, और वो प्लान कर रहा है कि जब भी मैं कभी इंग्लैंड जाऊंगा तो वहाँ के लोगों से English में करेक्टली बात करूँगा। तो वो बोलते हैं कि ऐसा नहीं होगा, वो लोग तुम्हें समझेंगे ही नहीं, मतलब English लोग तुमको समझेंगे ही नहीं, क्योंकि जब भी कभी तुम उन लोगों से मिलोगे तुम्हारे सारे भ्रम टूट जाएंगे कि वो लोग बहुत करेक्ट English बोलते हैं। ऐसा नहीं होता। अगर उनकी मातृभाषा English भी है तब भी वो करेक्ट English नहीं बोलते। अगर मैं लंदन की बात करूँ तो लंदन में हर हज़ार आदमियों में से नौ सौ निन्यानवे आदमी ऐसे मिलेंगे आपको जो परफेक्ट English तो क्या, बहुत बुरी English बोलते हैं। यहाँ पर George Barnard Shaw क्या बोलते हैं, do not speak spoken English, speak broken English. अगर आप उसके सामने Broken English बोलोगे तो वो समझेगा कि आप बाहर के हो और आपको वो सीरियसली लेना शुरू कर देगा, वो समझने की कोशिश करेगा। पहले अगर आप परफेक्ट English बोलोगे तो वो आपको समझने की कोशिश नहीं करेगा, लेकिन आप अगर Broken English बोलोगे तो वो आपको समझने की कोशिश करेगा कि ये बाहर का है और आपकी हेल्प करने को राज़ी हो जाएगा। अगर आप परफेक्टली English में उससे पूछोगे will you have a goodness sir to direct me the railway terminus, तो वो पता है क्या समझेगा, वो समझेगा आप कोई भिखारी हो। लेकिन आपको ऐसे बोलना चाहिए please Charing Cross which way, broken English में। आप ऐसे बोलोगे ना तो आधा दर्जन लोग आ जाएंगे आपके पास हेल्प करने के लिए वहाँ पर।
अब मैं आपसे ऐसा नहीं कह रहा कि आप दूसरी कंट्री में जाओ ही मत, आप जाओ, Broken English बोलो, तब आपको समझ में आएगा कि आपको कितना कम सीखने की ज़रूरत है, कि कितना कम सीखने की ज़रूरत है। मुझे तो यहाँ पर Broken English की ज़रूरत है। अगर आप उसके सामने जाकर परफेक्ट English बोलोगे और अगर वो आप, आपकी English समझ नहीं पाया तो ज़रूर वो ह्यूमिलेटेड फील करेगा कि यहाँ का होकर यहाँ की लैंग्वेज नहीं समझ पा रहा हूँ तो मैं किस काम का। तो यहीं पर George Barnard Shaw अपना ये ऐसे ख़त्म करते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा दोस्तों। आज की इस वीडियो में बस इतना ही।